तो एक लीटर दूध जो है हमने यहाँ पे भैंस का लिया है। आप जो है गाय का दूध अगर आपके घर में आता है वो ले सकते हो, डेयरी से आता है या फिर आप कोई भी ब्रांड का दूध यूज़ करते हो तो वो ले सकते हो। फिर हमने एक नींबू लिया नींबू लिया है और शक्कर और ये जो है कपड़ा है, कॉटन का कपड़ा यानी रुमाल, जो हम लोग जो हमारे घर में ये जो रुमाल है वो स्पेसिफिकली किचन में यूज़ होता है जैसे कि छानने वगैरह के लिए तो वैसा। तो वैसे कोई भी कॉटन का कपड़ा आपके पास होगा तो वो वो कपड़ा आप जो है वहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो पहले हम दूध से शुरुआत करेंगे, दूध को हम गर्म करेंगे यानी उबालेंगे और फिर आगे की प्रोसेस करेंगे, ठीक है। तो दूध को थोड़ा सा हमको अच्छे से मतलब उबालना है, फिर हम इसको ठंडा होने रखेंगे और फिर जो है बाकी की प्रोसेस करेंगे। तब तक के लिए हम क्या करेंगे, जब तक दूध हमारा उबल रहा है तब तक हम जो है नींबू है उसका रस निकाल लेंगे। तो डिपेंड करता है, अगर आप दूध ज़्यादा क्वांटिटी में ले रहे हो तो आपको शायद नींबू का रस ज़्यादा लगे दूध फाड़ने के लिए। अगर नौ मतलब एक लीटर दूध है तो उसके लिए आधा नींबू या फिर एक नींबू काफ़ी है। तो अगर जिनके घर पे नींबू नहीं है तो नींबू बहुत ही बेसिक है, इसलिए मैंने नींबू बताया है कि नींबू आपको तो बाज़ार में मिल जाएगा, तो आप दूध फाड़ने के लिए उसका इस्तेमाल कर सकते हो। नींबू के अलावा आप जो है सिरका जो होता है यानी विनेगर, तो आप विनेगर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। तो सिरके का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो हमने यहाँ पे नींबू निचोड़ लेना है पूरा एक, और शायद से मैं पूरा एक नींबू देखते हैं किस तरीके से अब हम इस्तेमाल करेंगे। अगर बच गया तो ठीक है, अगर नहीं बचा तो इसमें पूरा ही वो जो है नींबू इस्तेमाल कर लेंगे हम, ठीक है। तो ये हमारा नींबू का रस यहाँ पे निकाल कर हो गया है। इसके बस आप जो है बीज वगैरह निकाल देना, ठीक है, नहीं तो क्या होगा ना वो दूध के साथ मिक्स हो जाएंगे तो फिर वो ऐसे मतलब आना नहीं चाहिए, बीज वगैरह जो होते हैं ना, सीड्स या बीज जो है वो आना नहीं चाहिए। तो यहाँ पे दूध भी देखो ऑलमोस्ट उबलने वाला है और ये उबल जाएगा। एक बार इसको चला लेना है बस आपने। जो मलाई वगैरह है, अगर इसके ऊपर कोई भी मलाई जमती है दूध के ऊपर उबालते वक्त, तो आप चाहे तो इसे निकाल सकते हो, चाहे तो ऐसे ही रहने दो, ये कम्प्लीटली आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये देखो दूध यहाँ पे जो है उबल गया है अच्छे तरीके से। अब हमें क्या करना है, गरम गरम दूध जो है, उबला हुआ दूध, उसको हम नहीं फाड़ेंगे। दूध को हमको एटलीस्ट दो से चार मिनट तक ठंडा होने देना है। आप चार मिनट का समय जो है लेके चले, मान के चले कि हमको चार मिनट चार मिनट तक, चार चार मिनट तक इसको जो है ठंडा करने के लिए रखना है। तब तक हमको क्या क्या लगेगा मैं आपको बता दूंगी। एक बर्तन लगेगा, एक इस तरीके की छन्नी लगेगी, और जो कपड़ा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी तो उस तरीके का कोई भी कपड़ा या जो कॉटन रुमाल आप जो किचन के लिए यूज़ करते हो, किचन में ये सब छानने के लिए यूज़ करने के लिए एक स्पेसिफिक रुमाल होता है ना तो वो रुमाल आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे दूध गर्म हो गया है मतलब ठंडा हो गया है, चार मिनट को हम, चार मिनट के लिए हमने इसको ठंडा करने रखा था, चार से पाँच मिनट के लिए ठंडा करने रखा था। तो ये पाँच मिनट के बाद जब ठंडा हो जाए ना मतलब पूरा ठंडा नहीं होगा, ये गर्म ही रहेगा, बट थोड़ा सा बोलते हैं ना उसका टेम्परेचर जो है वो कम हो जाएगा। तो एक बार इसको मिक्स कर देंगे। मलाई अगर आपको दिख रही है तो आप निकाल सकते हो, अदरवाइज़ ऐसे भी रखोगे कोई मसला है नहीं। तो अब हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें नींबू का रस ऐड करेंगे और ऐसे जो है दूध को चम्मच की सहायता से हम इसको चलाते रहेंगे, ठीक है, ताकि नींबू का रस अच्छे से मिले और दूध जो है फटने में आसानी हो। तो अगर आपको लगे कि नींबू का रस कम पड़ रहा है तो आप ऊपर से और ऐड कर सकते हो। जैसे कि मुझे अब यहाँ पे लग रहा है कि हाँ नींबू का रस थोड़ा सा कम है इसमें, तो मैंने इसमें जितना बचा था वो भी ऐड कर दिया और इसके बाद मैं इसको अच्छे से चला लूँगी और एक बार। और ये देखो आपको दिख रहा है ना दूध फटना जो है चालू हो गया है। तो आपको इसको इस तरीके से चलाते रहना है जब तक कि अच्छे से दूध फट नहीं जाता और अपने आपको जो है पानी अलग और जो है छेना जो होता है ना वो अलग दिखता नहीं है। आप देख रहे हो ना इसमें आपको साफ नज़र आएगा। देखो ये पानी थोड़ा सा आपको अलग दिख रहा है और जो फट गया है ना दूध वो थोड़ा अलग है, यानी छेना जो है वो अलग हो गया है, ठीक है। तो ये जब हो जाएगा ना, ये देखो जूम करके आपको दिखा देती हूँ। तो देखो ये देखो जो दूध है ना आपको पानी की तरह नज़र आएगा, मतलब है ना जैसे कि चावल का पानी कैसे होता है उसी तरीके का आपको जो है पानी नज़र आएगा, दूध जो है नज़र आएगा। तो ये अच्छे तरीके से फट गया है दूध। अब हम इसको छान लेंगे, ठीक है। एक बार अच्छे से मिला ले और अच्छे से इसको सब एक बोलते ना मिला के अच्छे से फिर हमने इसको छान लेना है। तो सेम ही जो बर्तन हमने लिया था छानने के लिए, आपको कोई भी बर्तन लेना है, आपके घर में जो भी बर्तन अवेलेबल हो वो, उसके ऊपर आपको छन्नी रखनी है, ठीक है। छन्नी के ऊपर आपने कपड़ा डालना है। तो कपड़ा ऐसे लेना जिसमें से अच्छी तरीके से पानी जो है पास होता हो, एकदम ही आ, मोटा कपड़ा मत लेना, कॉटन का कपड़ा लेना जो भी कपड़ा लोगे। और आपको जो है छेना वो कॉटन के कपड़े में मतलब जो पानी है वो छान लेना है, ठीक है। तो एक बार वो हो जाए तो आप इसको अच्छे से वो कर लेना और फिर हम इसको अच्छे से देखो ऐसी इसकी जो है पोटली बना लेंगे। और पोटली बनाने के बाद आपको ये जो पानी है ना इसका निचोड़ लेना है। और अब जो ये पानी बचा है, कोई कोई लोग इसका इस्तेमाल भी करते हैं, कोई कोई लोग फेंक देते हैं। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि आटा गूंदने के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। तो ये कम्प्लीटली आप पे डिपेंड करने वाला है कि आपको इस पानी का क्या करना है। अब जो हमने छेना जो है छान लिए थे, है ना, जो तो उसको हम धोएंगे क्योंकि हमने इसमें नींबू का रस ऐड किए थे। तो जो है एक बार इसको हम एक से दो बार ना सादे पानी से आपको इसको धोना है ताकि ताकि इसमें खट्टापन ना रहे, क्योंकि हमने इसमें नींबू ऐड किया है। तो नींबू होता है खट्टा, ठीक है। तो हमारा जो है rasgulla अगर हमने इसको नहीं धोए पानी से तो वो हो जाएगा खट्टा। तो कभी खट्टे रसगुल्ले खाए हो नहीं ना, तो इसलिए ज़रा सा तबको थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, सादा पानी जो भी है आपके घर में, सादा पानी आपको इसमें ऐसे डाल डाल के इसको धोना है, ठीक है। धोना इसलिए है ताकि इसमें का अगर नींबू की खटास रह गई है तो वो खटास जो है निकल जाएगी, वरना आपके रसगुल्ले खट्टे लगेंगे, ठीक है, नींबू की तरह खट्टे। <laughs> तो ये देखो हमने यहाँ पे छेने को जो है अच्छे से धो लिया है। और फिर आपको क्या करना है, हमको इसको अच्छे से इस पोटली को गांठ बांध के पंद्रह मिनट के लिए, पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसको छोड़ दो, ताकि इसमें का सारा पानी जो है निकल जाए। पानी इसमें ज़रा भी नहीं बचना चाहिए, ठीक है। तो अभी अच्छे से धो लिया है हमने, ठीक है। धोने के बाद आप छेने को अच्छे से इसकी एक पोटली बनाओ रुमाल की, ठीक है। एक पहले तो इसका पानी सब निचोड़ लो, देखो इस तरीके से आपको पानी निचोड़ना है इसका, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी जो है निकल जाएगा और जो बाकी का पानी होगा, जो हम 20 मिनट इसको रखेंगे अच्छे से गांठ बांध कर जिस पोटली को, तो बाकी का पानी उसमें निकल जाएगा, ठीक है। तो बहुत ज़रूरी है कि इसमें का सारा पानी निकल जाए। तो आप इसको अच्छे से गांठ बांध के या तो नल के ऊपर, नल से नहीं क्या मतलब इसको आपको लटका कर रखना है इस पोटली को, या तो नल से लटका लीजिए या तो फिर कोई भी आ, मतलब जिस तरीके से आपको कंफर्टेबल लगे उस तरीके से कीजिए। बस आपको इसको गांठ बांध के रखनी है और इसको जो है लटकाना है इस पोटली को ताकि इसमें का सारा पानी निकल जाए। 20 मिनट बाद, 15 से 20 मिनट बाद आप जब ये पोटली ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगी। अब जो इतनी ज़्यादा तेज़ी से तुम्हारी बहन ने गांठ बांध दी थी, अब वो खुल नहीं रही थी मुझसे, <laughs> ठीक है, और फाइनली खुल गई है गांठ। तो ये देखो, ये कुछ आपको इस तरीके से दिखेगा छेना जो है। अब आपको इसको ना गूंदना है, गूंदना यानी मसलना है। जब तक कि मसलना है तब जब तक कि ना आपके हाथ में तेल ना लगने लगे, जब आपका हाथ जो है ना चिकना चिकना ना आपको महसूस होना लगे, ऐसा लगे आपके हाथ में कि हाँ मेरे हाथ में तेल तेल सा लग रहा है, तब तक आपको इसको गूंदना है, ठीक है। ये जो है छेना ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा टाइट होना चाहिए, ये मीडियम होना चाहिए, क्योंकि बहुत ही पतला अगर आपने इसको गूंद दिए ना तो फिर क्या हो जाएगा, जब आप इसको उबालोगे, ठीक है, तो ये पूरी तरीके से फूट जाएगा पानी में। और बहुत ही कड़क अगर आपने इसको गूंद लिए तो बहुत ही कड़क बन जाएगा, वो फूलेगा ही नहीं। तो आपको क्या करना है, आपको मीडियम मतलब जो होता है मीडियम कंसिस्टेंसी जो होती है वो रखनी है और आपको बस इसको हल्के हल्के हाथों से मसलते जाना है, ठीक है। ये थोड़ा video फास्ट फॉरवर्ड है इसलिए आपको लगेगा कि मैं बहुत ही ज़्यादा प्रेशर लगा के कर रही हूँ, लेकिन इसमें मैंने कोई भी ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाया है। बहुत ही हल्के हाथों से आपको करना है इसको, और जब तक करना है जब तक कि ये इसका एक गोला नहीं बन जाता। मैं आपको बताती हूँ किस तरीके से ये आपको कैसे समझेगा कि ये हो गया है। तो जब आपके हाथों में ऐसे देखो, देखो ये ऐसा गोला होगा और ना आपके हाथों में से तेल दिखाई देगा आपको, चिकनाई दिखाई देगी, है कि नहीं? तो ये तेल जब आपको दिखाई देगा ना, इसका मतलब है कि आपका जो है छेना अच्छे से गूंद कर हो गया है। अब आती है बारी इसके गोल बना, गोला, इसके गोला बनाने की, यानी जो है रसगुल्ले बनाने के लिए हमको एक शेप देना पड़ेगा। तो कोई आ, अंडे जैसा जो होता है ना शेप वो देते हैं, कोई गोल देते हैं, कोई चपटा देते हैं। तो जिसका जिसका मन है वैसा दे भाई, हमको तो कोई मतलब है नहीं उससे, ठीक है, हम तो गोल बनाएंगे। तो ये हो गया है अच्छी तरीके से। आप देखो प्लेट में भी आपको दिखाई देगा कि मतलब एकदम चिकनी चिकनी हो गई है ना प्लेट, मतलब चिपक नहीं रहा है नीचे जो है छेना, अच्छी तरीके से वो गूंद के हो गया है। तो जब अच्छी तरीके से गूंद के हो जाए ना, तो आपको जो भी साइज़ का आपको rasgulla बनाना है उस साइज़ का अमाउंट आपको लेना है, ठीक है, उस साइज़ का पेड़ा आपको लेना है और फिर उसको जो है हल्के हाथों से उसका जो है गोला बनाना है। ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है, एकदम ही हल्के हाथों से आपको जो है इसका गोला बनाना है। गोला बनाने के हो तो जो भी आपकी मनचाही साइज़ हो उस साइज़ का आप जो है गोला बना सकते हो यहाँ पे, ठीक है। और हमने तो ये मीडियम साइज़ के बनाए हैं, ना ज़्यादा मोटे बनाए, मतलब ना ज़्यादा बड़े बनाए हैं और ना ही ज़्यादा छोटे बनाए हैं, ये मीडियम साइज़ के हैं, इतने काफ़ी है। तो आप जब देखोगे इसको करीब से, इसमें कोई भी जो है ना ये नहीं है, ये नहीं का मतलब कोई भी साइड से चीरा नहीं पड़ी है, ठीक है। अगर चीरा पड़ गई है ना आपके रसगुल्ले में तो वो फूट जाएगा। तो मतलब मेक श्योर कीजिएगा कि जो आप रसगुल्ले का गोला बनाएं उसमें कोई भी चीरा ना हो। तो यहाँ पे हमने एक पतीला रखा है, उसमें हमने शक्कर ऐड की है और ये है मिर्ची जो मेरे मम्मी ने लाई है। इसकी भी रेसिपी मैं आपको बताऊंगी कि मैं इसका क्या करने वाली हूँ। जो बेसन वाली मिर्ची है ना वो कैसे बनानी है वो मैं आपका मतलब उसकी रेसिपी आपको बताऊँगी, उसके ये रेसिपी आएगी थोड़ी देर बाद। तो हमने यहाँ पतीला रखा, पतीले में पानी चढ़ाया, पानी में हमने शक्कर ऐड की। तो शक्कर आपको आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करनी है। एक बार आप फिर से ये गोला देख लीजिए, आपको कहीं पे चीरा दिखाई दे रही है नहीं ना? तो ये देखो इतना क्लीन आपका जो है ना रसगुल्ले का पेड़ा बनना चाहिए। जो गोला है रसगुल्ले का वो इतना क्लीन होना चाहिए कि उसमें कोई चीरा नहीं दिख-, दिखाई देनी चाहिए। और जब पानी, शक्कर वाला पानी एकदम उबल जाए, ठीक है, उबल जाए तभी आपको इसमें रसगुल्ले ऐड करने हैं एक एक करके। आप इसमें सारे जितने भी आपने रसगुल्ले बनाए, बनाने हैं उतने सारे बा-, ऐड कर देने हैं ये उबलते हुए पानी में। और ये रसगुल्ले ऐड करने के बाद आपको चार मिनट बिना ढके इसको पकाना है, ठीक है, मीडियम फ्लेम पे। और चार मिनट बाद हम इसको ढक देंगे, ठीक है। अब ढके हैं तो हमको इसको ढक के 10 मिनट के लिए, 10 से 15 मिनट के लिए हमको इसको मीडियम फ्लेम पे पकाना है, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि 10 मिनट मतलब 10 से 15 मिनट पकाना है तो 10 से 15 मिनट बाद ही आप इसको ओपन करके देखें। आपको इसको 5-5 मिनट का गैप लेके ओपन करके देखना है और थोड़ा सा चला लेना है, मतलब अगर एक साइड है तो दूसरी साइड पलटी कर देना है उस तरीके से, ठीक है। तो जब 5 मिनट हो जाएंगे तो मैं ढक्कन खोल लूँगी और फिर जो है थोड़ा सा चला लूँगी मैं।
और दिखाती हूँ आपको कैसे करूँगी, ठीक है? तो ये देखो, पाँच मिनट हमारे यहाँ पे ऑलमोस्ट हो गए हैं तो आपको ढक्कन ढाक ढाक के बोलो, ढक्कन खोल के देखना है। तो इनका साइज़ इतना अभी नहीं बड़ा है, ठीक है? ये पंद्रह मिनट के बाद और फूलेंगे, ठीक है? यानी दस मिनट के बाद, क्योंकि पाँच मिनट ऑलरेडी हो चुके हैं और पाँच पाँच दस मिनट के बाद ये और फूल जाएँगे। तो आपको पाँच पाँच मिनट का गैप लेके इसको ओपन करके देखना है और दस मिनट बाद ये कुछ इस तरीके से दिखेंगे, देखो, है कि नहीं? तो ये ऐसे दिखेंगे आपको और फिर आपको कुछ नहीं करना है, ये ऑलमोस्ट हो ही गए हैं और आप इसको बस पंद्रह मिनट के लिए पकाएं, पाँच पाँच मिनट पाँच पाँच मिनट का गैप देके इसको ओपन करें और ओपन करने के बाद आपको बस इसको इसको ऐसे हल्के हाथों से ना पलटी करना है, ठीक है? देखो ऐसे से पलटी करना है। तो ये जो है अगर कुछ कोई साइड से पके नहीं होंगे तो वो साइड से भी पक जाएंगे बस। और अब इसको हम ढक देंगे, ठीक है? और ढकने के बाद जब ये पंद्रह मिनट हमारे हो जाएंगे उसके बाद हमको ढक्कन हटा के इसको और पाँच मिनट तक पकाना है। यानी टोटल कितना मिनट हुआ? बीस बीस मिनट ना? देखो नहीं, पच्चीस मिनट, यानी पाँच मिनट हमने पहले ढक्कन बिना ढके पकाए और पंद्रह मिनट हमने ढक्कन ढककर पकाए, ठीक है, जिसमें पाँच पाँच मिनट में हमने ढक्कन को ओपन किया और चेक किया है बस। और पंद्रह मिनट के बाद हमने पूरा ढक्कन हटा दिए और उसको पाँच मिनट के लिए पकाए, ठीक है। तो ये ऑलमोस्ट हो गया है। अब आपको क्या करना है, गरम गरम इसको नहीं खाते, ठीक है। अब इसको हम रखेंगे, ज़रा सब्र, ठीक है। इंसानों में सब्र नाम की चीज़ नहीं होती, जैसे मुझ में भी नहीं है। तो आपको होगा कि नहीं अभी बन गया है तो गरम गरम जाके हाथ डाल के पूरा खा लेंगे, नहीं, ऐसा नहीं। अब इसको हम रखेंगे, इसको पूरा ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा पानी तो हम इसको फ्रिज में रखेंगे, ठीक है। फ्रिज में रखोगे तो फ्रिज में रखने के एक दो घंटे बाद आप इसको खा लेना, ठीक है। तो फ्रिज में।